चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा एक्स का स्क्वायर प्लस में एक्स is equal to में 19, then what is the value of x plus का 5 का होल स्क्वायर प्लस में 1 अपॉन में एक्स प्लस 5 का होल स्क्वायर। इसकी वैल्यू को सॉल्व करना है और बताना है कि राइट आंसर क्या आएगा। अगर मैं इसका कोई फैक्टर तोड़ूँ तो नहीं टूटेगा, वैल्यू पुट करूँ तो मेरी कोई वैल्यू नहीं मिल रही मुझे। तो मैं क्या करता हूँ, इस वैल्यू को मैं मान लेता हूँ आपका, इसको मान लेता हूँ टी। तो जब मैं इसे x प्लस का 5 की वैल्यू को मैं टी मानूंगा तो मेरे पास जो x की वैल्यू आएगी टी माइनस का 5, ये मेरे पास में वैल्यू आ जाएगी। यानी कि इस पूरे की जगह मैं टी रखूँगा और इस पूरे की जगह मैं टी रखूँगा, यानी कि टी का स्क्वायर प्लस में 1 अपॉन में टी के स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू इसके बराबर होगी। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर रखा मैंने टी माइनस में 5 का स्क्वायर प्लस में टी माइनस का 5 is equal to में 19। तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, टी का स्क्वायर प्लस में 25 और ये हो जाएगा आपका, आपका माइनस का पाँच दूनी दस, दस टी प्लस में टी माइनस का फाइव is equal to में 19। सबको इधर भेजेंगे तो टी का स्क्वायर हो जाएगा, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो माइनस का नाइन टी हो जाएगा, ये कितना का 20 और ये प्लस का आपका 1 हो जाएगा, is equal to में क्या होगा आपका 0 के बराबर। तो क्या मैं टी इस पूरे को टी से डिवाइड कर सकता हूँ? तो डिवाइड करूँगा तो ये आ जाएगा टी प्लस का 1 बाय में आपका टी और बराबर में ये बचेगा आपका 9, तो उधर जाके बचेगा आपका 9। यानी कि मेरे को जो वैल्यू मिल गई वो टी प्लस का 1 अपॉन में टी is equal to में क्या मिल गया 9। मुझे निकालना है स्क्वायर, तो टी का स्क्वायर प्लस में 1 अपॉन में टी का स्क्वायर अगर निकालना है तो सिंपल सी बात है, इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन। इस 81 में यहाँ प्लस का निशान है तो यहाँ पे आप माइनस टू करेंगे तो आपका कितना आएगा 79। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार इसको और देख लेते हैं यहाँ पर डिटेल से, हो सकता है ये किसी को ना पता हो। यहाँ तक तो मेरे को निकल गया, तो मैंने क्या किया दोनों का स्क्वायरिंग बोथ साइड किया, तो ये मेरे पास में टी का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में 1 अपॉन में टी का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में 2 इंटू में टी इंटू में 1 अपॉन में टी आ जाएगा, बराबर में नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, इससे कट जाएगा। मुझे तो वैल्यू चाहिए टी स्क्वायर प्लस में 1 अपॉन में टी के स्क्वायर की वैल्यू चाहिए, बराबर में तो 81, ये इधर जाएगा तो माइनस का 2 हो जाएगा, यानी 79 इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। एक बार फिर समझते हैं, जब इस क्वेश्चन को मैंने सॉल्व किया तो मैंने यहाँ पर कोई वैल्यू रख के देखी तो मेरी कोई वैल्यू नहीं मिल रही। जब मेरे को नई वैल्यू मिली तो मैंने क्या किया, यहाँ पर देखा ये x प्लस का 5 है। अब जब x प्लस के 5 को अगर मैंने t के बराबर रखा तो यहाँ से जो मेरे x की वैल्यू निकल के आई मेरी वो x is equal to में t माइनस का 5 रखा निकल गई, तो इसमें इसकी वैल्यू रख दी, सोल्व किया तो यहाँ पर t का स्क्वायर प्लस में 25 माइनस का 10t प्लस का t माइनस का 5 इजकल टू 19 हो गया। तो ये माइनस का 10t और प्लस का t यानी कि 9t हो जाएगा आपका, ये ट्वेंटी फाइव और माइनस का फाइव यानी कि ट्वेंटी हो जाएगा, ये नाइनटीन अंदर आ जाएगा तो प्लस का वन बन जाएगा। अब मैंने क्या किया, इनको दोनों तरफ़ ना टी से डिवाइड कर दिया। जैसे टी से डिवाइड किया, इसका स्क्वायर कट गया, इसका टी कट जाएगा और ये वन अपॉन में टी तो वन यानी टी प्लस का वन अपॉन में टी और ये इधर भेज दिया नाइन को तो ये क्या हो गया मेरे पास में पॉजिटिव का नाइन हो गया, यानी कि टी प्लस का वन अपॉन में टी की वैल्यू मुझे मिल गई, बट मुझे वैल्यू चाहिए टी के स्क्वायर की और वन अपॉन में टी के स्क्वायर की। तो दोनों का मैंने स्क्वायरिंग बोथ साइड किया तो ये टी का स्क्वायर हो जाएगा, ये वन अपॉन में टी का स्क्वायर का प्लस में टू टी इंटू में वन अपॉन में T equal to eighty one T से टी कट जाएगा तो ये मेरा टी का स्क्वायर प्लस में वन अपॉन में टी का स्क्वायर चाहिए तो इस टू को मैं इधर भेजूँगा, इधर प्लस का था तो माइनस का हो गया तो सेवेंटी नाइन इसका करेक्ट आंसर आएगा, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।